बल्रामपुर में डीएफो ग्रामीडो को बता रहे तेंदुए से बचाव के उपाई 15 दिनों के भीतर वन्यजीव प्रभाग के बरहवा रेंज के तहट तेंदुए ने तीन बच्चों को अपना शिकार बनाया है प्रभागिया वनाधिकारी सोहेलवा एम सुमारन लोगों को तेंदुए से बचाव का उपाई बता कर उन्हें जागरुख कर रहे हैं डीएफो ने बताया कि बरहवा रेंज के स्टाफ ने ग्रामवासियों को हिंसक वन्यजीव से बचाव के लिए ग्रुप में चलने हांका लगाने बच्चों को घर से बाहर ना निकलने के लिए जागरुख किया है साथ ही संभावित स्थलों पर लगातार पैट्रोलिंग करते हुए लाउड स्पीकर वा पैमपलेट के माध्यम से लोगों को जागरुख किया जा रहा है घटना स्थल के आसपास पिंजरावा ट्रैफिक कैमरा लगाया गया है उन्होंने बताया कि 3-2 से बचाव के लिए लोग खेतों में 2-5 के समूह में रहे जंगल में इनको आहार मिलता था जंगल में बिलफ हो गया जंगल में आहार मिले इसलिए जानवर बाहर निकल के आगे है अब इसकी सुरक्षा का ध्यान थारिष्ट को रखना चाहिए अगर नहीं रखते है तो इस तरीके से घटना बढ़ती चली जाएगी जंता बहुत आक्रोशित है और बहुत परेसान भी ॐसक में तो यह तो यह अपना रखा पाए बूखो मर जाएगे निए आह जांता बेंकि मरी के घागाघगी अगर खेत में जाते हैं तो वहां टेन्दुआ या बाग इस तरीके से हम लोगों को उपर आक्रम्र कर सकता है कल जैसे आपने सूचना दी लिए अधिकारियों को इस अधिकारियों को मैंने सूचना दिया नजर हर कबर पर